मरकुस छटा अध्याई 30 से 56 तक प्रेरितों ने इश्यू के पास इखटे होकर जो कुछ उन्होंने किया और सिखा था सब उसको बताया उसने उनसे कहा तुम आप अलग किसी एकांत स्थान में चलकर थोड़ा विश्राम करो क्योंकि बहुत लोग आते जाते थे और उन्हें खाने का अवसर भी नहीं मिलता था इसलिए वे नाव पर चड़कर सुनसान जगों में अलग चले गए बहुतों ने उन्हें जाते देखकर पहिचान लिया और सब नगरों से खटे होकर वहां पैदल दोड़े और उनसे पहले जा पहुंचे उसने उतर कर बड़ी भीड दे और दिन बहुत ढल गया है उन्हें विदा करके चारों और के काओ और बस्तियों में जाकर अपने लिए कुछ खाने को मौल ले उसने उतर दिया तुम ही उन्हें खाने को दो उन्होंने उससे कहा क्या हम सौ दिनार की रोटिया मोल ले और उन्हें खिलाए उसने उनसे कहा जाकर देखो तुमारे पास कितनी रोटिया है उन्होंने मालुम करके कहा पांच और दो मचली भी तब उसने उन्हें आ गया दी कि सब को हरी घास पर पांती बांती से बैठा दो वे सो सो और पचास पचास करके पांथी पांथी बैट गए उसने उन पांच रोटियों को और दो मचलियों को लिया और स्वर्ग की और देकर धन्यवाद किया और रोटिया तोड़ तोड़ कर चेलो को देता गया कि वे लोगों को परोशे और वे दो मचलिया भी उन सब में बाट दी सब खाकर तुक्त हो गए और उन्होंने टुकडों से बारा टुक्रिया भर कर उठाई और कुछ मचलियों से भी जिन्होंने रूटिया खाई वे पांच जार पुरुश थे तब उसने तुरंट अपने चेलों को नाव पर चड़ने के लिए विवश्च किया कि वे उससे पहले उस पार बैचसिदा को चले जाए जब तक कि वहां लोगों को विदा करे उन्हें विदा करके वहां पहाड पर प्रात्ना करने को गया जब सांज हुई तो नाव जील के बीच में थी और वह अकेला भूमी पर था जब उसने देखा कि वे खेते खेते घबरा गए हैं क्योंकि हावां उनके विरुद दी तो रात के चौते पहर के निकट वजील पर चलते वो उनके पास आया और उनसे आगे निकल जाना चाहता था परंतु उन्होंने उसे जील पर चलते देखे कर समझा की बूत है और चिला उठे क्योंकि सब उसे देख कर घबरा गए थे पर उसने तुरंत उनसे बाते की और कहा डाडस बांदो मैं हूं डरो मत तब वो उनके पास नाव पर आया और हवा थम गई और वे बहुत ही आश्चरे करने लगे वे उन रोटियों के विशे में न समझे थे क्योंकि उनके मन कठोर हो गए थे वे पार उतर कर गन्नी सिरत में पहुंचे और नाव घाट पर लगाई जब नाव पर से उतरे तो लोग तुरंत उसको पहचान कर आसप हमारों को बाजारों में रखकर उससे विंति करते थे कि वह उन्हें अपने वस्तर के आंचल ही को छू लेने दे और जितने उसे चूते थे सब चंगे हो जाते थे विलाप की पहला अध्याय जो नगरी लोगों से भरपूर थी वह अब कैसी अकेली बैठी हुई है वह क्यो जातियों की दृष्टी में महान और प्रांथों में रानी थी अब क्यों कर देने वाली हो गई है रात को वह फुट फुट कर रोती है उसके आसू गालों पर धलकते हैं उसके सब यारों में से अब कोई उसे शांती नहीं देता उसके सब मित्रों ने उससे विश्वास घा किया और उसके शद्रू बन गए हैं यहुदा दुख और कठीन दास्तव से बचने के लिए परदेश चली गई परंतु अन्य जातियों में रहती हुई वह चैन नहीं पाती उसके सब खदरने वालों ने उसकी सकेती में उसे पकड़ लिया है सियों के मार्ग विलाप कर रह गोई है उसके दूही प्रधान हो गए उसका शद्रू उन्नती कर रहे हैं क्योंकि यहवा ने उसकी बहुत से अप्रादों के कारण उसे दुख दिया है उसके बाल बच्चों को शद्रू हांक हांक कर बंधुः में लेगाए सियों की पुतरी का सारा प्रताब जाता रहा ह उसके हाकिम ऐसे हरिनों के समान हो गए हैं जिने कोई चरागाह नहीं मिलती एक खदेडने वालों के सामने से बलहिन होकर भागते हैं यरुशलेम ने इन दुख भरे और संकट के दनों में जब उसके लोग द्रोहियों के हाथ में पढ़े और उसका कोई सहायक न रहा तब अशुद स्थ्री सी हो गई है जितने उसका आदर करते थे वे उसका नरादर करते हैं क्योंकि उन्होंने उसकी नंगाई देखी है हाँ वह करहाती हुई मूँ फेर लेती है उसकी अशुदता उसके वस्तर पर है उसने अपने अंत का समरण न रखा इसलिए वह भैंकर रीत वो पर हात बढ़ाया है हाँ अन्य जातियों को जिन के विशे में तुने आग्या दी थी कि वे तेरी सभा में भागी न होने पाएंगी उनको उसने तेरे पवित्र स्थान में गुसा हुआ देखा है उसके सब निवासी करहाते हुए भोजन वस्तु ढूंड रहे हैं उन्हों करके देखो क्या मेरे दुख से बढ़कर कोई और पीडा है जो यहावा ने अपने करोद के दिन मुझ पर डाल दी है उसने उपर से मेरी हड्डियों में आग लगाई है और वे उससे भस्म हो गई उसने मेरे पैरों के लिए जाल लगा और मुझको उल्टा लोटा दिया है उसने ऐसा किया कि मैं त्यागी हुई सी और रोग से लगाता और नर्बल रहती हूँ उसने जुए की रस्यों के समान मेरे अपरादों को अपने हाथ से कसा है उसने उन्हें बटकर मेरी गर्दन पर चड़ाया और मेरा बल घटा दिया है जिनका मैं सामना भी नहीं कर सकती उन्हीं के वश में यहवा ने मुझे कर दिया है यहवा ने मेरे सब पराक्रमी पुरुष्टों को तुछ जाना उसने नियत पर्व का परचार करके लोगों को मेरे विरुद बलाया कि मेरे जवानों को पीस डाले यहुदा की कुमारी कन्या को यहवा ने मानो कोलहू में प द्रू प्रबल हुए हैं सीओन हाथ फैलाए हुए हैं उसे कोई शांती नहीं देता यहावा ने याकब के विश्य में या आग्या दिया कि उसके चारों और के निवासी उसके द्रोही हो जाए यह रुशलेम उनके बीच अशुद थ्री के समान हो गई है यहावा सचाई पर ह क्योंकि मैंने उसकी आग्या का उलंगन किया है यह सब लोगों सुनो और मेरी पीडा को देखो मेरे कुमार और कुमारिया बंधुआई में चली गई है मैंने अपने मित्रों को पुकारा परंतु उन्होंने भी मुझे दोका दिया जब मेरे याजक और पुरेनी इसली सदे उलट गया है किंकि मैंने बहुत बलवा किया है बाहर तो मैं तलवार से निर्वन शोती हूं और घर में मुरूत्व विराज रजी है उन्होंने सुना है कि मैं 다र्त lips कोई मुझे शांती नहीं देता मेरे सब शद्रों ने मेरे वेपती का समाचार सुना है पर इस तुने प्रचार करके सुनाई हैं उसको तो दिखा तब वे भी मेरी समान हो जाएंगे उनकी सारी दुष्टता की और दुष्टी कर और जैसा मेरे सारे अपरादों के कारण तुने मुझे को दंड दिया वैसा ही उनको भी दंड दे क्यूंकि मैं बहुत ही करहाती हूं और मेर रद रोग से निर्बल हो गया है वे लाग गी दूसरा अध्या आए यहावा ने सियोन की पुत्री को किस प्रकार अपने कोप के बादलों से डांप दिया है उसने इसराइल की शोभा को आकाश से धर्ती पर पटक दिया और कोप के दिन अपने पाओ की चौकी को समरण नही किया यहावा ने याकूब की सिबस्तियों को निश्टूरता से नष्ट किया है उसने रोश में आकर यहोदा के पुत्री के द्रुड गड़ों को धाकर मिर्टी में मिला दिया है उसने हाकेुं समेध राजिये को अपवित्र टहराया है उसने क्रोध में आकर इसरायल के सिंग को जड़ से काट डाला है उसने शद्रू के सामने उनकी सहायता करने से अपना दाइना हाथ घीच लिया है उसने चारों और भस्म करती हुई लोग के समान याकुब को जला दिया है उसने शद्रू बनकर धनूश चड़ाया और बेरी ब बनकर दाइना हाथ बढ़ाय हुए खड़ा है और जितने देखने में मनभावने थे उन सब को उसने घात किया सीयों की पुत्री के तंबू पर उसने आग के समान अपनी जलजलाट बढ़का दी है यहावा शद्रू बन गया उसने इसरायल को निगल लिया उसके सारे भवन के समान अचानक गिरा दिया अपने मिलाब स्थान का उसने नाश किया है यहावा ने सियों में नियत परव और विश्राम दिन दोनों को भुला दिया है और अपने भड़के हुए कोप से राजा और याजक दोनों को तरसकार किया है यहावा ने अपनी वेदी मन से उतार द दिया है उसके भवनों की दिवारों को उसने शद्रो के वश्मे कर दिया यहवा के भवन में उन्होंने ऐसा कुलाल मचाया कि मानो नियत पर्व का दिन हो यहवा ने सियोन की कुमारी की शेरपना तोड़ डालने की ठान ली थी उसने डोरी डाली और अपना हाथ उससे किया उसके राजा और हाकिम अन्य जातियों में रहने के कारण व्यवस्था रहित हो गए हैं और उसकी भविश्दक्ता यहवा से दर्शन नहीं पाते हैं सियों के पुत्री के पुरनिय भूमी पर चुपचा बैटे हैं उन्होंने अपने सिर पर धूल उड़ाई और टाट का फेटा बांदा है यरुशलीम की कुमारियों ने अपना अपना सिर भूमी तक जुकाया है मेरी आँखे आसु बहाते बहाते धुंदली पड़ गई है मेरी अंतडिया इंटी जाती है मेरे लोगों की पुत्री के विनाश के कारण मेरा कलेज आफट गया है क्योंकि बच्च अपनी अपनी माता की गोद में छोडते हैं है यरुशलीम की पुत्री में तुझसे क्या कहूं मैं तेरी उपमा किस से दूं है सियून की कुमारी कन्या मैं कौन सी वस्तू तेरे समान टहरा कर तुझे शांती दूं क्योंकि तेरा दुख समंदर सा अपार है तुझे कौन च और जूटे वचन बताए जो तेरे लिए देश से निकाल दिये जाने का कारण हुआ सब बटो ही तुझ पर ताली बजाते हैं वे यरुशलेम की पुत्री पर यह कहकर ताली बजाते हैं और सिरह लाते हैं क्या यह वही नगरी है जिसे परम सुन्दरी और सारी पृत्वी के हर भी है वो हमको मिल गया ह, हम उसको देख चुके हैं यहावा ने जो कुछ थान लिया था वही किया भी है जो वचन वो प्राचनकाल से कहता आया है वही उसने पूरा भी किया है उसने निश्टूरता से तुझे धा दिया है उसने शद्रो को तुछ पर आनदित किया और तेरे द्रोहियों की सिंग को उंचा किया है वे प्रभू की और तन मन से पुकारते हैं है सियून की कुमारी की शेहर पना अपने आसू रात दिन नदी के समान बहाती रहे तनिक भी विश्राम न ले न तरी आंख की पुतली चैन ले रात के हर पहर के आरम में उठकर चलाया कर प्रभू के समुक अपने मन की बातों को धारा के समान उंडेल तेरे बाल बचे जो हर एक सड़क के सिरे पर भूके के कारण मुर्चित हो र है यहावा दृष्टी कर और ध्यान से देख कि तुने यह सब दुख किसको दिया है क्या स्थ्रिया अपना फल अर्थात अपनी गोद के बच्चों को खाड़ा ले है प्रभू क्या याजक और भविश्दक्ता तेरे पवित्र स्थान में घात के जाए सड़कों में लड़ कुता के साथ उनका वद किया है तुने मेरे भय के कारणों को नियत पर्व की भीड के समान चारों और से बुलाया है और यहावा के कोप के दिन न तो कोई भाग निकला और न कोई बचा रहा है जिनको मैंने गोद में लिया और पाल पोस कर बढ़ाया था मेरे शद्रु ने उनका अंत कर डाला है भजन सहिदा 101 अध्याई मैं करुणा और नियाई के विशे गाऊंगा है यहावा मैं तेरा ही भजन गाऊंगा मैं बुद्धिमानी से खरे मार्ग से चलूँगा तु मेरे पास कब आएगा मैं अपने घर में मन की खराई के साथ चलूँगा मैं किसी ओचे काम पर इच्चित न लगाऊंगा मैं कुमार्ग पर चलने वालों के काम से घिन रखता हूं ऐसे काम में मैं न लगूँगा तेरा स्वभा मुझसे दूर रहेगा मैं बुराई को जानूँगा भी नहीं जो छिपकर अपने पडोसी की चुगली खाए उसका मैं जो चल करता है वह मेरे घर के भीतर न रहने पाएगा जो जूट बोलता है वह मेरे सामने बना न रहेगा बोर ही बोर को मैं देश के सब दुष्टों को सतिनाश किया करूंगा इसलिए कि यहवा के नगर के सब अनर्थकारियों को नश्ट करूं